नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि आरजोल DSR कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, आरजोल DSR कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और आरजोल DSR कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, आरजोल DSR एक ब्रैंड नेम है, आरजोल DSR कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, आरजोल DSR capsule के अंदर salt composition रविप्राजोल और डोम पेरिडोन होता है आरजोल DSR capsule पेट में उत्पन होने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है आरजोल DSR कैपसूल का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर आरजोल DSR कैपसूल का उप्योग किया जाता है जैसे दर्ध को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़से पेट में जलन, पेट में दर्ध या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी आपका डॉक्तर आरजोल डीयसार कैपसूल को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादातर अंटी बायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्स में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए अंटी बायोटिक दवाओं की वजह से ये साइड इफेक्स ना हो इसलिए आपका डॉक्तर आर्जोल DSR कैपसूल को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेनी की सलाह दे सकता है इसके अलावा आर्जोल DSR कैपसूल का उपयोग कुछ मेडिकल कंडिशन्स जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में एसिड का उतपादन बहुत अधिक होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि आरजोल डियेसर कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में आरजोल डियेसर कैपसूल की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में आरजोल DSR कैपसूल की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन, सिरदर्द, शरीर की मास्पेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं. इसके अलावा आरजोल DSR कैपसूल की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं. लंबे समय तक आरजोल DSR कैपसूल का सेवन करने से, यानि कई महीनों या कई सालों तक आरजोल DSR कैपसूल को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैलशियम, आईरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं. इसलिए डॉक्तर की सला के बिना आरजोल DSR कैपसूल को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए. लंबे समय तक या दिन में कई बार आरजोल DSR कैपसूल को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. ऑस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डिय बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखिली हो जाती है. आरजोल DSR कैपसूल की वज़से ऑस्टियोपोरोसिस तभी होता है. जब आरजोल DSR कैपसूल का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए. अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से आरजोल DSR क कैपसूल को ले रहे हैं. तो आपको कैल्शियम और वितामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए. ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात करना चाहिए. और वितामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनट सुबह की धूप में बैठना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे की आरजोल DSR कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर आरजोल DSR कैपस की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको आरजोल DSR कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं आरजोल DSR कैपसूल को ले सकती है या नहीं. वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए आरजोल DSR कैपसूल का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है. लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट मह पत्सूल को नहीं लेना चाहिए.